सर नमस्कार।
नमस्कार जी।
सर क्या नाम है आपका?
जी, दास का नाम Bajrang दास है। हम Jodhpur राजस्थान से आए हैं जी।
सर Sant Rampal ji maharaj की शरण में आने से पहले क्या भक्ति साधना करते थे?
जी, भक्ति साधना तो हम बचपन से ही करते थे और वैसे हम काल के जाल के हिसाब से देखें तो हमारा कुल भी भक्ति मार्ग का ही था, वैष्णव जाति के थे तो सरुषी ठाकुर जी की मंदिरों की पूजा करते थे और पुजारी भी थे, गुरुपद पे थे, हमारे पिताजी भी गुरुपद पे थे, हमारे दादाजी भी थे। हम भी गांव में जो साधना बताते हमें लोग भी गुरु भी कहते थे और गुरु के नाम से पुकारते थे और वही साधना करते थे, देवी देवताओं की, हनुमान जी की साधना करते थे जी। ये साधना हमने 18 वर्ष तक की हनुमान जी की, सालासर हनुमान जी की साधना की थी हमने। और वो साधना करते करते ही हमें एक मानव उत्थान सेवा समिति के कोई, अ, भगत जी थे, वो मिल गए। उन्होंने कहा भाई आप satpal ji maharaj को गुरु बना लो, गुरु बिना बनाए बगैर तो आप नुगरे रहोगे, कल्याण नहीं होगा। तो हमने कहा हम तो खुद ही गुरु ही हैं, गुरु बनाने की हमें ज़रूरत ही नहीं है। तो नहीं कि एक बार आप मिलो तो सही, बात करो। फिर हम गए उनके जो चेले थे, चेले के पास satpal ji maharaj नहीं मिले थे, फिर उनसे हमने नाम दीक्षा ले ली थी। और नाम दीक्षा जब ली तो उन्होंने ये भी बताया था, जो ये मंत्र देते हैं हम 3 लोक और 14 भुवन में किसी को ये मंत्र किसी को पता नहीं है और ये गूढ़ रहस्य आपको दिया जाएगा, आप किसी को बताना मत और ये साधना करते रहना। फिर हमने वो साधना ढाई तीन वर्ष तक वो साधना की और उनको हमें कोई प्रकाश हुआ नहीं, न कोई फ़ायदा हुआ, और तो भी हम साधना में लगे हुए थे। और ये साधना करते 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 काफ़ी ढाई तीन वर्ष हो गए।
सर Sant Rampal ji maharaj की शरण में कैसे आए?
सर जिस टाइम हम भक्ति करते थे satpal ji maharaj के, हर संडे को हम उनके आश्रम में जाते थे, सेवा कराते थे। तो वहाँ उनके अनुयायियों ने एक पुस्तक ला के दी थी, परमेश्वर का सार संदेश। वो सार संदेश पुस्तक के अंदर हंस जी महाराज, बाल योगेश्वर जी, satpal ji maharaj, उनका सारा कच्चा चिट्ठा और उनके जो नाम मंत्र थे वो नाम दे, दे रखे थे। जो वो पुस्तक थी परमेश्वर का सार संदेश, उनके अंदर जो लेख आया हुआ था वो लेख हंस जी महाराज का और satpal ji maharaj का था और उन्हीं का द्वारा अनुवादित किया हुआ था। और जो मंत्र दे रखे थे वो हंस जी महाराज का ही था और अनुवाद सदगुरु रामपाल जी महाराज ने उसमें किया हुआ था। वो जो मंत्र दे रखे थे वो मंत्र तो जो हमें, अ, सौगंध दिलाई गई थी और हाथ के अंदर पानी सौगंध दिला के कि भाई ये किसी को मंत्र डिक्लेयर नहीं करना, और वो मंत्र देख के मैं खुद अचंभित हो गया। मैंने पूरी पुस्तक भी नहीं पढ़ी थी, केवल hansadesh की भूल भुलैया वो जो लिखी हुई थी वही पढ़ा था। वो पढ़ के मैं दंग रह गया मैं कि इससे ऊपर भी कोई भक्ति और होगी और इसके ऊपर भी वही कोई और साधना कोई मंत्र होगा। हमें क्यों नहीं इनका पता लगा कि उनके पास जाके मिले, चर्चा करें, बातचीत करें। उस उद्देश्य से हम करोत आश्रम चले गए जी। पुस्तक के पीछे जो नक्शा दे रखा था करोत आश्रम का, तो उस हिसाब से हम नक्शे से चले गए थे। ट्रेन में बैठ के गए रेवाड़ी, रेवाड़ी से फिर झज्जर गए थे। झज्जर भी हमने वहाँ बस पकड़ी थी, तो वहाँ के लोग साकड़ लोग थे, गाली गलौज भी खूब निकाल रहे थे। संत जी के बारे में हमने किसी को बताया तो हमने सुनी अनसुनी कर दी थी।
फिर हम आश्रम के अंदर पहुँचे तो आश्रम के अंदर बाहर सख्त पहरा लगा हुआ था। ये मार्च 2006 की बात थी। तो उस टाइम पहरा लगा हुआ था, हम खुद दंग रह गए। हम तो गुरुजी के लिए पुष्प वगैरह लेके गए, गुरु बनाना था, माला लेके गए थे, फल फ्रूट लेके गए थे। तो उन भक्तों ने हमें कहा ये क्या लेके आए हो भगत जी? तो हमने कहा जी गुरुजी हमें गुरुजी बनाना है, इसलिए पुष्प वगैरह माला ये लेके आए हैं जी हम, कि ये वहाँ जोड़ा घर था, जोड़ा घर में ये चीज़ें रख दो जी। तो हम जो जूता घर था उसमें रख रखवा दिया। तो हमने सोचा ये तो बात बहुत गलत हो रहा है, इतने हम भाव से लेके आए हैं वो ये यहाँ रखवा रहे हैं, तो कोई बात नहीं हम रख देते हैं जी। फिर कहा कि आप Sant Rampal ji maharaj को गुरु बनाना चाहते हैं? मैंने कहा जी जी। तो गुरु बनाने से पहले कुछ हमारी नियम मर्यादा है, वो नियम मर्यादा का फार्म है, वो फार्म पढ़ो और फिर आपको ये फार्म भरा जाएगा, फिर आपको गुरु बनना बनाना है उनको, Sant Rampal ji maharaj को। तो हमने नियम पढ़े थे जी भगत जी, वो सारे नियम है ना हमें अच्छे नहीं लगे, क्योंकि हम शुरू से ही उस जाति से बिलोंग करते थे। पितर श्राद्ध व्रत ये नहीं करना है, देवी देवता की पूजा नहीं करनी है, और बीड़ी सिगरेट ये तम्बाकू ये भी नहीं पीना है। हालांकि ये चीज़ें मैं नहीं करता था, परंतु ये ताश जुआ वगैरह ये भी नहीं खेलना है। और इक्कीस नियम थे, वो नियम सारे मैंने पढ़ लिए थे। नियम पढ़ के फिर भी हमने सोचा भाई ये हमें तो गुरुजी से के दर्शन तो करने, इतनी दूर से आ गए, ये नियम तो हम नहीं निभा पाएंगे, परंतु एक बार फार्म भर लेते हैं और गुरुजी के दर्शन कर लेते हैं, उसके बाद में बाहर आएंगे देखी जाएगी, जो होगा मालिक करेंगे। फिर हमने वो फार्म भरवा दिया जी नियम के पढ़ के, और हम अंदर चले गए जी गुरुजी से नाम दीक्षा लेने के लिए। जो हम अंदर गए थे तो वहाँ भीड़ कमी थी, ज़्यादा संगत नहीं थी, बीच के दिनों में गए हुए थे, तो लाइन में लगे हुए थे हम, दस बारह भगत लाइन में थे। तो हम ज्यों अंदर गए थे, मेरा नंबर आया था। उस टाइम गुरुजी सदगुरु रामपाल जी महाराज थे ना, वो सामने बैठे थे टीवी के सामने, और टीवी से ही नाम उपदेश दिलाते थे। सामने वो कैमरा लगा हुआ था। तो मैं ज्यों गुरुजी को प्रणाम किया, हमें सब्सक्राइब करना आता था, नहीं प्रणाम करना आता था, तो हमने यूँ झुक के प्रणाम किया। गुरुजी ने कहा बेटा आ गया? जी गुरुजी। नाम लेना है? जी गुरुजी। फिर गुरुजी ने वो मेरे को नाम दे दिया। नाम दे कर गुरुजी ने कहा जाओ बाहर भंडारा कर लो, स्नान कर लो, दूर से आए हो। तो भगत जी जो ही मेरे को नाम दीक्षा दी गई, जो ही सर मेरे को नाम दीक्षा दी गई, तो मैं खुद अचंभित हो गया। मैं यहाँ कुछ शक्ति तो है, एकदम शरीर बिल्कुल हल्का फुल्का हो गया। और इतनी दूर से मैं 600 किलोमीटर के रूट से गया था, थका हुआ था, वो थकान भी सारी दूर हो गई। स्नान वगैरह कुछ नहीं किया, नाम लेते ही मैं एकदम हल्का महसूस करने लग गया।
सर, Sant Rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद क्या अनुभव है आपको?
आ, सर जी आ, अनुभव की तो मैं क्या बताऊं, सुबह से लेके शाम, शाम को लेके सुबह हो जावे, इतने मेरे साथ अनुभव हुए, इतने सारे चमत्कार हुआ, इतना आत्म शांति हुई है मेरे परिवार में, मुझ में, जिसकी कोई सीमा नहीं है जी। वैसे तो हमने नाम दीक्षा 2006 में ली, उसके बाद में हमारे साथ में चमत्कार होने लग गए जी। हम हम एकदम इतने निर्धन थे जी, और हमने जो भक्ति की थी वो भक्ति निर्धन निर्धनता के हिसाब से नहीं की थी। हमने तो ये सोचा जी भक्ति करना है, गुरु बनाना है और मोक्ष पाना है, इस हिसाब से भक्ति की। वैसे कोई चीज़ की कमी नहीं रहती, दाल रोटी आराम से परमात्मा की दया से मिल रही थी। कोई पिछले संस्कार होंगे परमात्मा से जुड़ने के लिए। तो हम हमारे रोज़ चमत्कार होते थे, प्लॉट भी ले लिया, मकान भी बना लिया, अच्छा धंधा बिजनेस भी दिनों दिन बढ़ने लग गया। और अचानक घर में विरोध भी होने लगा है। हमारे पिताजी थे वो एक पुजारी थे और घर में साधना नहीं करने दे रहे थे वो, तो भी हम संघर्ष करके साधना कर रहे थे। और 2006 में इन आर्य समाजियों ने और झगड़ा करवा के परमात्मा के ऊपर ब्लेम लगा दिया था, केस करवा दिया था। तो परमात्मा 21 महीने बाहर रह गए थे जेल के अंदर और हम बाहर रह गए थे। 21 महीने तक हमने इन लोगों से संघर्ष भी किया था, हमें कुछ नॉलेज भी नहीं था, हमने गुरुजी की सत्संग भी नहीं सुनी थी, हमें कुछ नियम का भी पता नहीं था, हम तो ऐसे ही नाम लेके आ गए। जो ही लीला हुई थी, करोता आश्रम वाली घटना हुई, तो हम एक तरह का अनाथ हो गए। कहवे तो किसको कहवे, सारे जगह हमारी बुराई होने लग गई, गुरुजी की बुराई होने लग गई कि तुम कहाँ चले गए, कहाँ फंस गए, तुम्हारे गुरुजी तो यूँ हैं। पर परमात्मा के देश हम विचलित विचलित नहीं हुए जी, और हम साधना जैसी भी थी करते रहे करते रहे। फिर धीरे धीरे पता चला जी भाई गुरु जी की ये बात है, आप तारीखों पे जाओ। फिर तारीखें पे जाते थे, हर तारीख पे गुरु जी के दर्शन करते थे, पुलिस वालों के डंडे भी खाते थे। मालिक की दया से हमारी वो कमाई भी बन गई थी उस टाइम। धीरे धीरे भक्ति बढ़ गई और 2008 के अंदर परमात्मा जी बाहर आए थे और बरवाला आश्रम आ गए थे। हम गए थे, दर्शन वर्शन करके आ गए। और पिताजी हमारे बहुत विरोध करते थे, भाई लोग भी विरोध करते थे, पूरा परिवार ही विरोध थे। क्यों, पुजारी परिवार के से थे तो शुरू से विरोध तो होना ही था इस चीज़ का। तो हमारे को यहाँ तक नौबत आ गई कि तुम घर से बाहर निकल जाओ, इस घर में रह ही नहीं सकते हो। हमारे घर के अंदर बहुत सारी देवी देवताओं की पूजा थी, एक अलग मंदिर बना हुआ था, वो मंदिर भी हमने काफ़ी हद तक संघर्ष किया, भाई इसको हटा दो, वो हटाते नहीं थे। फिर हमने सदगुरु रामपाल जी महाराज की एक अलग स्टोर के रूम के अंदर तस्वीर लगा दी, तो 10 दिन तक तो भगत जी वो तस्वीर रही सर जी। फिर वो तस्वीर हटा दी गई कि भाई ये तस्वीर नहीं रहेगी, या नित्य नियम संध्या आरती ramayan भी नहीं होगी, तुम्हें करना तो तुम अलग मकान ले लो या अलग तुम्हारा रूम ले लो, या कोई साधना नहीं होगी, यहाँ तो ठाकुर जी की और हनुमान जी की पूजा होगी इस घर के अंदर। फिर धीरे धीरे सर जी हमने जैसे भी टूटी फूटी कैसीटें ऐसीटें लेकर आ गए, मोबाइल वगैरह उस टाइम था नहीं, और भक्ति बोध से हम सारी साधना करते थे। एक दिन यूँ हुआ था, हमारे भगतमती जी उनके भी बहुत अच्छे भाव थे, वो कभी विरोध नहीं करती थी भक्ति मार्ग का, वो भी कह रही थी हमें भी ज्ञान दिलवा दो, हम भी भक्ति कर लेंगे। फिर हम भगतमती को और मेरे दो बच्चे थे उनको भी लेके गया था, उनको नाम दिलवा दिया। और नाम लेते ही फिर हमारे पिताजी को संघर्ष नहीं करते थे। घर के अंदर बहू अगर भक्ति करती हो ना तो बड़े परिवार वाले कुछ नहीं बोलते हैं, जेठ है, देवर है, ससुर है, कुछ नहीं बोलते हैं। वो भक्ति करती रहती थी, पूरे दिन सत्संग लगाए रहती थी। एक दो बार कहा था अपन तो भगतमती नहीं मानती थी, पूरे दिन कैसेट चलती थी। फिर हमारे माता जी ने कहा भाई आप एक बार जाके देखो तो सही, हरियाणा राज्य एक तरह का मतलब पहलवानों का है, छोटे बच्चों को लेके जाते हैं, वहाँ विरोध होता होगा, ये कहाँ कहाँ बच्चों को लेके घूमता है, अकेले जाता है तो कोई बात नहीं, अपने बीवी बच्चों को साथ में लेके जाता है, आपका फ़र्ज़ बनता है एक बार जाके देखो।
और उसके बाद में सर जी ये हुआ था, हमारे पिताजी थे ना, वो रामायण महाभारत का गांव के अंदर पाठ करते थे। तो हमने यूं बैठे बैठे चर्चा का विषय बनाया एक दिन। पिताजी को कहा था कि आप रामायण पढ़ते हो कि रामायण तो पढ़ता हूँ रोज़ मैं, मुझे तो कंठस्थ याद है रामायण। तो हमने कहा जी फिर दशरथ के कितने पुत्र थे और कितनी पुत्रियाँ थी? तो हंसने लगे कि पुत्र तो उसके पता ही है, पुत्री तो है ही नहीं उनके। मैंने कहा उनके पुत्री भी है और पुत्री का नाम शांता है। तो हमने तो ये कभी जिक्र सुना ही नहीं, न कभी जिक्र देखा हमने रामायण के अंदर, अगर तुम बता दे तो मैं मान लूँगा। फिर हमारे घर पे रामायण थी, किसी भगत जी को पूछा, प्रश्न किया कितने अध्याय पे है भाई वो शांता नाम लिखा हुआ, सत्संग में सुना था परंतु अध्याय नंबर मुझे याद नहीं था। फिर अध्याय पूछ के उनमें जिक्र आया था श्रृंगी ऋषि का, शांता का सारा। तो पिताजी हतप्रत रह गए। मैंने कहा अब तो आपको नाम लेना पड़ेगा। फिर बोले नहीं, कुछ नहीं बोले। फिर महीने दो महीने में मालिक की ऐसी रजा हुई और वो हमारे साथ में चल पड़े। वो इसीलिए चल पड़े कि एक बार देखा जाता हूँ कौन सी जगह पे जाता है, कैसे गुरुजी इनके बच्चे सेफ्टी से रहते हैं या नहीं रहते हैं, वहाँ तीन तीन दिन से ये आता है। और मैंने भी नहीं कहा भाई आप नाम लो नहीं लो, क्योंकि विरोधी थे, एकदम हांडी पाके हुए थे, वो नाम नहीं लेना लेते थे। मुझे भी पता था वो परमात्मा कोई रजा हो तो हो जाए। फिर दोपहर का टाइम थे, बरवाला आश्रम दौलतपुर आश्रम हम गए थे और जाके बैठ गए। हम तो हमारी सेवा करने लगे। पिताजी लौट गए थे सत्संग होने से पहले। पिताजी ने सत्संग सुन के, और परमात्मा ने सत्संग भी पिताजी के ऊपर दे रखी थी, क्या पता मालिक की कोई रेंज विशेष रेंज थी पिताजी के ऊपर। जो सत्संग पूरा हुआ, पिताजी गए थे नामदान लेने के, अकेले चले गए थे, नामदान लेके वापस आके बिस्तर पे लेट गए। तो मैंने कहा पिताजी आपके सर पे चोटी थी, वो चोटी कहाँ गई? पिताजी हंसने लग गए कि मैंने भी नाम ले लिया है। किसने कहा आपको नाम लेने के लिए? कि नहीं वो सत्संग थी ना, सत्संग के अंदर जो गुरुजी सदगुरु रामपाल जी महाराज है ना, पूरे के पूरे प्रमाण दे रखे थे और मैंने सोचा ये मौका हाथ से नहीं छूट जाए और मैंने नाम ले लिया जी। पिताजी नाम ले लिया। उसके बाद हम घर आ गए और घर आते ही जो पूजा घर बना हुआ था हमारे तैंतीस करोड़ देव देवता का पूजा घर था, घर के अंदर पूरा रूम बना हुआ था। वो पूरा रूम हमने पिताजी को कह दिया, पिताजी अब क्या बाकी रह गया है, सदगुरु मिल गए, भगवान मिल गए, अब तो ये साधना छोड़नी पड़ेगी अपने को, दोनों तरफ के नहीं रहेंगे हम, एक ही साधना करनी है अपने को। तो पिताजी ने कहा तो, तो ठीक है। माताजी ने विरोध किया बहुत ज़्यादा कि आप दोनों पिताजी को क्या वहाँ खिला पिला दिया, पिताजी का भी दिमाग ख़राब कर दिया, तुम्हारा तो हुआ तो हुआ, और हमारे घर के अंदर इतने वर्षों से पूजा करते हैं अपन, ये तस्वीरें बाहर नहीं गिरा सकते हैं। तो मैंने पिताजी को देख लो पिताजी साधना तो एक तरफ की करनी पड़ेगी, यार आप तो खुद ज्ञानी हो, पता है आपको। तो पिताजी ने कहा ठीक है कर दे फिर तू, तेरे जैसे आवे समझ में। तो सर जी हमने कम से कम एक लोडिंग टैक्सी होती है वो भर के पूरा हमारे एक नदी है कायलाना झील, वहाँ जाके हमने उसको विसर्जन कर दिया देवी देवताओं सारों को, और करके साधना करने लगे। माता जी विरोध करने लगे कि भाई तुम तो एक हो गई, अब मैं किसकी भक्ति करूँगी, मेरे तो चार भुजा ना थे, हनुमान जी थे, इनकी साधना करती हूँ मैं तो। मैंने कहा आप भी देखो चलो एक बार देख के तो आप वहाँ खाना पीना कुछ मत करना, आप देख लो एक बार। तो माता जी भी चल पड़े, परमात्मा को विशेष रजा हो गई। और दौलतपुर रोड आश्रम के अंदर जी हम पहुँचे थे, गुरुजी मिले ही चल रही थी, गुरुजी दर्शन दे रहे थे।
और जो ही गुरुजी ने माता जी को देखा और माता जी ने गुरुजी को देखा तो गुरुजी हंसे, हंस के, और माता जी रो रहे हैं, मतलब गेट के अंदर घुसते ही माता जी रो रहे हैं, हे बंदी छोड़, हे परमात्मा, आप तो भगवान हो, साक्षात भगवान हो, मैं पीछे रह गई, मालिक दया कर दो मेरे ऊपर। और परमात्मा ने हंस के उनको आशीर्वाद दिया और माता जी ने भी नाम उपदेश ले लिया। और उसके बाद में भगत जी हमारे घर के अंदर बहुत चमत्कार हुए थे, चमत्कार इतने चमत्कार। हमारी एक भांजी थी, हमारे पास ही रहती थी भगत जी, और वो इतनी सीरियस हो गई थी, लास्ट स्टेज पे चली गई थी, उसको टीबी हो गई थी और ब्लड वगैरह सारा ख़त्म हो गया था। हॉस्पिटल में एडमिट थी और उसकी मम्मी उसके पास थी। हम रोज़ जाते थे हॉस्पिटल में टिप्पण देने के लिए और उसकी सिर्फ आंखें आंखें रह गई जी भगत जी। तो हमने कहा भाई बच्ची क्या करें अब, तेरा तो एंड वैसे भी आया, डॉक्टर ने भी जवाब दे दिया। तो वो भक्ति भी सुनती थी। तो रात को सदगुरु रामपाल जी महाराज हॉस्पिटल में आए थे उस बच्ची के पास, आके आशीर्वाद दिया कि बेटा तू मेरे पास आजा, बच जाएगी, यहाँ तुझे डॉक्टर मार देंगे। तो बच्ची को पूरी रात नींद नहीं आई। मम्मी को कह रही है, मम्मी वो मामोसा के जो गुरुजी है ना सदगुरु रामपाल जी महाराज, वो आए थे और मुझे वो कह रहे हैं कि यहाँ तू मर जाएगी, मेरे पास आ जा, मैं तो वहाँ मामोसा के पास जाऊँगी और ये डॉक्टर मुझे मार देंगे, मम्मी मुझे यहाँ से बचा लो। अब मम्मी उसकी रोने लग गई, वो भी रो रही है। सुबह मैं टिफिन लेके गया सर जी, तो देखता हूँ दोनों माँ बेटी रो रही है। मैंने क्या क्या हुआ कि इसको पूछ तेरी भांजी को ये क्या कह रही है। तो भांजी कभी मेरे से बोलती नहीं है, शंका रखती थी मेरे से। तो उसने कहा मामा जी वो गुरुजी आए थे और मुझे वहाँ ले लो और मैं वहाँ बच जाऊँगी, नहीं तो यहाँ मर जाऊँगी। फिर मैं भी रोने लग गया, मैं इस हालत में कैसे लेके जाऊँगा, इस स्ट्रक्चर पर कैसे लेके, तू बैठ कैसे पाएगी, सात सौ किलोमीटर की रनिंग है। तो नहीं मैं बैठ जाऊँगी, नींद भी नहीं लूँगी आपको, तो मैं चल पड़ूँगी। फिर मालिक की दया से गाड़ी किराए की और गाड़ी में बिठा के उसको लेके गए थे हम। वो सर जी वो पूरी रात बेटी बेटी, हम सारे सो रहे थे परंतु उसकी आंख में नींद नहीं आ रही थी, सत्संग सुन रही थी बेटी बेटी, बारह घंटे निकाल लिए उसने। और सुबह जाते ही उसने नाम उपदेश ले लिया, बैठ के नाम उपदेश लिया। और तीन दिन वहाँ रुके थे, तीन दिन में वो खाना पीना भी करने लग गई, स्नान भी उसने वहाँ कर लिया और एकदम पैदल चल के आई थी। इससे बड़ा चमत्कार तो और हो ही नहीं सकता है। इससे भी और बड़ा चमत्कार मालिक ने और किया था मेरे भगतमती के साथ में। मालिक की दया से हम कहीं जा रहे थे बाहर, तो रात को कोई घाट आ रहा था, गाड़ी के अंदर बैठे हुए थे हम, गाड़ी एक्सीडेंट हो गई और गाड़ी पलट गई थी सर जी। और उस एक्सीडेंट के अंदर हम करीब तीन चार फैमिली थी, हमारी भगतमती की सबसे ज़्यादा लगी थी और सत्रह अठारह टैंक आए थे, सर पूरा फट गया था। और रात का ढाई तीन बजे का टाइम, फिर हॉस्पिटल लेके गए थे हम, तो डॉक्टर ने भी रेफ़र कर दिया, जालोर गए थे हम, जालोर में jodhpur से तीन सौ किलोमीटर दूर है वो। तो डॉक्टर ने कहा भाई इसको जल्दी से जल्दी पालनपुर ले जाओ या jodhpur ले जाओ, और सीरियस केस है, आप बचा सको तो बचा लो।
फिर सर जी हमने वहाँ से वेन की और परमात्मा को विनती करते रहिए, बंदी छोड़ परमात्मा आप दया करते रहो। वहाँ टांके लगाए, टांके से ब्लड रुका नहीं, ब्लड आता रहा और हम तीन चार घंटे लगे jodhpur आए, तब तक उसको होश में था। डॉक्टरों के पास लाए इमरजेंसी वार्ड में, तो डॉक्टरों ने कहा ये बच कैसी रही है, इसके तो ब्लड है ही नहीं बिल्कुल। और जो स्ट्रक्चर था पूरा भर गया था, उनके कपड़े पूरे खून से लथपथ हो गए थे। और उन्होंने वापस कहा कि भाई इनकी एक तो वो, अ, सीटी स्कैन करवानी पड़ेगी, सीटी स्कैन चोट बहुत गहरी है इसके, और इनके टांके वापस खोलने पड़ेंगे। तो वो भगतमती के एरिया मुझसे सहन नहीं होगा, ये बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। और डॉक्टर ने कहा इनको बेहोश भी नहीं करेंगे, अगर बेहोश में कर देंगे तो कोमा में चली जाएगी ये। तो उनको बेहोश भी नहीं किया गया और टेंके खोले, वो चिल्ला रही थी, ज़बरदस्त चिल्ला चिल्ला रही थी, इतना दर्द हुआ, अंदर खून के धब्बे निकल रहे थे, पूरे गहरा घाव था। अठारह उन्नीस टेंके वापस आए थे भगत जी। और उसके बाद में सीटी स्कैन भी करवाई थी, सीटी स्कैन में कुछ नहीं आया था। फिर मालिक की ऐसी दया हुई, गुरुजी से बात करी थी, ऐसी ऐसी हालत है भगतमती जी की। तो सदगुरु रामपाल जी महाराज ने कहा मेरे बेटी से मेरी, मेरी बात करो। फ़ोन से गुरुजी ने, सदगुरु रामपाल जी महाराज ने बात की कि बेटी आज के दिन तेरा समय ख़त्म होने वाला था, परमात्मा ने विशेष दया रखी, अपने कोटे से श्वास दिए बेटी को, तेरा कुछ बाल भी बांका नहीं होगा, तू जल्दी स्वस्थ हो जाएगी। तो बंदी छोड़ की दया से सर जी सात दिन के अंदर वो बच-, भगतमती जी तैयार हो गई और सातवें दिन हम आश्रम में पहुंच गए थे। इससे बड़ा कोई चमत्कार हमारे लिए तो कोई हो ही नहीं सकता है। और भी कई चमत्कार है भगत जी जिसकी कोई गिना भी नहीं सकता मुझे।
सर, Sant Rampal ji maharaj पर बहुत सारे आरोप लगे हैं, इनके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
Sant Rampal ji maharaj के ऊपर कोई आरोप नहीं लगे और Sant Rampal ji maharaj को आज मीडिया वालों ने जो हाईलाइट किया है, उनसे Sant Rampal ji maharaj का बहुत ज़्यादा प्रचार और बढ़ गया है। जगह जगह नामदान सेंटर खुल गई है, सेवा खुल गई है। भक्तों के पास परमात्मा ने इतना ज्ञान छोड़ रखा है कि ब-, वो सारे भगत अपने विवेक से काम लेते हैं और परमात्मा का प्रचार भी दिन रात बढ़ गया है। पूरे विश्व में प्रचार हो रहा है, दूसरे देशों से लोग आके जुड़ते हैं, गुरु जी के दर्शन करने के लिए भी विदेशों से आने लगे हैं कि भाई ये तो पूर्ण परमात्मा है। आप जो ये लोग सदगुरु रामपाल जी के ऊपर ब्लेम लगाया है ये बहुत गलत है और ये कानून की लड़ाई लड़ रहे हैं सदगुरु रामपाल जी महाराज, ना कि आम पब्लिक की। आम पब्लिक कोई विरोध नहीं करती है सदगुरु रामपाल जी महाराज के ज्ञान का। परमात्मा का ये कुछ कानून का तंत्र चेंज करने का ही है और ये मिशन है परमात्मा का, पूरा विश्व एक करने का समय आ गया है और वो एक वि-, पूरा विश्व एक होगा। संत के वचन कभी पलटते नहीं हैं और संत हमेशा वो जो वचन कहते हैं उस पर खरे उतरते हैं।
जो भक्ति साधना अन्य महापुरुषों ने की, क्या Sant Rampal ji maharaj वही भक्ति साधना बता रहे हैं आपको?
सदगुरु रामपाल जी महाराज जो साधना बताते हैं उनका प्रमाण आधे दर्जन संत महात्मा ने दिया है। कबीर साहब जी है, नानक साहिब जी है, दादू जी है, पिंपा जी है, धर्मदास जी है, इन्होंने प्रमाण दे दिया। गरीबदास जी महाराज ने अपने शास्त्रों में लिख दिया है, वो प्रमाण भी शास्त्रों में मिलता है। तो इसलिए सदगुरु रामपाल जी महाराज जी इस समय के पूर्ण सदगुरु रामपाल जी महाराज जी, उनके अलावा दूसरे कोई संत है वो ज्ञान दे ही नहीं सकते और न कोई अधिकारी इस समय के लिए। जगतगुरु समय का एक ही आता है और वो जगतगुरु Sant Rampal ji maharaj इस समय के लिए अभी नियुक्त किए गए हैं।
सर, भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
भगत समाज को तो ये समाज संदेश देना चाहता हूँ जी कि सदगुरु रामपाल जी महाराज अभी के सदगुरु रूप में आए हुए हैं और ये समय पीक समय है और अगर ये समय चला गया तो फिर आपको पछताना पड़ेगा। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप जितने भी धर्म पंथ है, आप एक बार वापस गर्म हो, एक बार शास्त्र पढ़ो और सदगुरु रामपाल जी महाराज ने जो ज्ञान गंगा पुस्तक लिखी है उनका एक बार निष्पक्ष भाव से अध्ययन करो और अध्ययन करके साधना चैनल देखो और एक बार वापस विचार करो। ये समय वापस नहीं आएगा, ना जाने काल क्या कर डालता है पता नहीं चले, वापस मनुष्य जन्म आए या नहीं आए। कहीं लख चौरासी में पटक दिया तो अपना वापस मनुष्य जन्म आना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अपना विचार करो और एक बार आप अवश्य साधना चैनल देखो, ज्ञान गंगा पुस्तक पढ़ो और कल्याण करवा लो अपना।
सर, आप राजस्थान के मारवाड़ी क्षेत्र से संबंध रखते हैं, आप अपनी स्थानीय भाषा में समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
मैं वो मैसेज देनी चाहूँ सा, मारवाड़ी जितना भी भगत भाई है बहुत ही परमात्मा के प्रति श्रद्धा है, बहुत ही जिज्ञासु है और बहुत ही भगवान को डरने वाली आत्माएं हैं और जल्दी भगवान रे शीघ्र वे भगवान के शरण में आवेली। और मुझे एड़ो लाग रही है कि साधना चैनल पर देख देख सारे भगत बहुत ही प्रभावित हो रही है सदगुरु रामपाल जी महाराज हूँ। और हमारे राजस्थान में तो बिल्कुल ही सदगुरु रामपाल जी महाराज को कोई विरोध नहीं है, जहाँ भी देखो बच्चा बच्चा सदगुरु रामपाल जी महाराज को आदर करे है और बहुत ही जल्दी शरण में भगत लोग आ रहा है और उमड़ उमड़ कर आ रहा है, उमड़ उमड़ कर।